दिवाली आ रही है लोगों की तरब सिसको लेकर तयानिया भी शुरू कर दी गई हैं लोग अभी से ही अपने घरों को साफ करने में जुटे हुए हैं दरसल लोगों का मानना होता है कि उनकी साप सफाई को देखकर माता लक्ष्मी उनके घर पधारती है और उन पर अपनी अपर रसाती है लेकिन सच्चा यही है कि कुछ लोगों पर लक्ष्मी मैया की करपा नहीं बरसती आखिर किन लोगों से लक्ष्मी माना आराज रहती है और क्यों उन पर करपा नहीं बरसती चलिए इस वीडियो में हम आपको यही बताते हैं लक्ष्मी का वास और सुक शान जिस घर का मुख्या या अन्य परीजन सूर्य उद्य के बाद तक सोते रहते हैं, ऐसे घर में लक्ष्मी ज़्यादा समय तक नहीं तिकती, साथी आलसी लोग, इश्वद में विश्वास ना करने वाले लोग, ब्रहस्टाचारी लोग, चोर तथा कप्टी किस्म के लोगों के यहां भी लक्ष्मी की करपा ज्यादा समय तक नहीं रहती है, जिस घर में छोटी या बहु का अप्मान करते हैं उसके साथ नौकरानी जैसा वहवार करते हैं ऐसे घर से भी लक्षमी दूर रहने लगती है साथ ही ऐसा घर जिसमें लक्षमी स्त्रोत का पाठ नहीं होता और धन का अपवया होता है उस घर के लोगों को लक्ष्मी का सुख कभी प्राप्त नहीं होता जिस घर के सदस्य मास मंदीरा का सेवन करते हैं यानि दारू वगेरा पीते हैं उस घर से भी लक्ष्मी दूर चली जाती है शास्त्रों में भी कहा गया है कि मासाहारी लोगों के घर में लक्ष्मि का वास नहीं रहता जो महिलायें अपने घर में पूजा का अस्थान तक नहीं रखती उनके घर से लक्ष्मि दूर बनी रहती है और उस घर में हमेशा कर्जा रहता हैं तो ये थे वो कुछ कारण जिनके चलते लक्ष्मी मया लोगों से नाराज रहती है और त्योहार के मौके बर भी इन घरों में नहीं आती है आपको हमारी पोस्ट कैसी लगी है कोमेंन सेक्षन में हमें जरूर बताएगा बाकी कोई सजेशन हो तो वो भी आप हमें बता सकते हैं वीडियो आपने देखी है इसके लिए आपका बहुत शुक्रिया